हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो उम्मीद है अच्छे होंगे। तो क्लास करते हुए मज़ा आ रहा है कि नहीं? डर भी लग रहा होगा ना, अंदर धक धक चल रहा होगा, भाई साहब बचे हैं अब मात्र 25 दिन, क्या होगा मेरे साथ, क्या मेरी किस्मत रंग लाएगी। भाई धक धक तो होता है सबके, जो तैयारी कर रहा है उसके ज़्यादा धक धक हो रहा होगा। भाई साहब अगर इस बार नहीं हुआ तो आपकी क्या होगा, आगे ज़िंदगी में क्या होगा, उनके ज़्यादा धक धक हो रहा है। बहुत समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। हमें पता है, समझ सकते हैं हम आपका दर्द दोस्त, क्योंकि आखिरी उम्मीद होती है, कोई भी पेपर होता है उनकी आखिरी उम्मीद होती है कि बस इसमें हो जाए। तो ज़्यादा बात ना करते हुए आज हम पढ़ेंगे हिंदी की ज़बरदस्त क्लास अलंकार। तो वो क्लास जो आप पाँच मिनट में हर चीज़ सीख लेंगे। अलंकार आज के बाद आपको कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर मज़ा ना आए तो क्लास देखना बंद कर देना। और आज की क्लास एकदम गजब होने वाली है, जैसा कि आप लोग अभी तक गजब क्लासें देख चुके हों और आज भी एक गजब क्लास देखेंगे, ठीक है। तो दोस्त कैसे हैं आप सभी लोग? तो हमारे साथ बने रहिए और चीज़ें अच्छे से अच्छे सीखने की कोशिश करिए। बाकी आपको जहाँ से अच्छा लग रहा है पढ़ने में वहाँ से पढ़िए जरूर, लेकिन कुल मिला के पढ़ते रहिए, पेपर बहुत नज़दीक है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास है हमारी अलंकार। तो अलंकार किसको कहते हैं? जो काव्य की शोभा बढ़ाता है उसे हम अलंकार कहते हैं। कहते हैं ना, जो काव्य की शोभा बढ़ा दे या कोई शब्द या कोई चीज़ हो उसकी शोभा बढ़ा दे तो क्या कहते हैं उसे? अलंकार। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो अलंकार, चलिए भैया अलंकार की शुरुआत करते हैं। जय हो अलंकार की, ठीक है। तो काव्य की शोभा शोभा बढ़ाने वाले को क्या कहते हैं? अलंकार। अब चीजें हमें पढ़नी है, हम पे जो वो चीज पढ़नी है जो यूपी पुलिस के एग्जाम में हद से ज्यादा पूछी जा सकती है, कठिन से कठिन पूछी जा सकती है, ठीक है। तो हमारा टारगेट है सिर्फ यूपी पुलिस जिसमें हिंदी पूछी जाती है, वो सब टारगेट है, ठीक है। तो अब वनडे एग्जाम में इससे ज़्यादा हाईफाई लेवल पूछता नहीं है, ठीक है। तो लेवल जहां तक पूछेगा उससे हाईफाई थोड़ा सा लेवल अप करके चलेंगे, ठीक है, तो ताकि हमें चीज़ें कंफर्म हो जाए, ठीक। तो हमसे क्वेश्चन कहाँ से, अलंकार, हमें अलंकार के दो, ठीक है, अलंकार दो प्रकार के इसमें हमें पढ़ना होता है। कौन सा? एक होता हमारा पास कौन सा? शब्दालंकार, एक होता हमारे पास अर्थ अर्थालंकार। देखो शब्दालंकार, एक होता हमारा अर्थालंकार, ठीक। तो शब्दालंकार में कौन कौन से अलंकार आते हैं और अर्थालंकार में कौन कौन से अलंकार आते हैं, सबसे पहले ये जान लेते हैं। फिर चलते हैं एकदम अपनी गजब की Trick की तरफ कि पता लग जाए कि हाँ ये अलंकार ये वाला है और इसका एग्जाम्पल ये है, एकदम गजब Trick, ठीक है। तो चल तो चले फिर शब्दालंकार में देखो कौन कौन से अलंकार आते हैं। एक तो आता है शब्दा से हमें देख लो श्लेष अलंकार, ठीक, एक होगा श्लेष अलंकार, दूसरा होगा हमारे पास यमक, ठीक है, तीसरा होगा अनुप्रास, ठीक, तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो हमें पढ़ना है। क्वेश्चन हमेशा अगर पूछेगा तो क्वेश्चन हमेशा कहाँ से पूछता है, यहीं से। तो शब्द अलंकार में कौन कौन से अलंकार आते हैं ये पूछेगा। उसके बाद हमसे क्या पूछेगा, अर्थालंकार में कौन कौन से अलंकार आते हैं ये पूछेगा। तो ज्यादातर क्वेश्चन हमसे यहीं से पूछता है, तो यहीं से पूछता है तो हमें पढ़ना क्या है, यहीं से पढ़ना है, ठीक है। और हमें कोई ज्यादा दूर जाना नहीं है। तो अगर ज्यादा पढ़ना है तो एक बीप्सा और पढ़ लो, तो लेकिन जरूरत नहीं है उसकी, तो बीप्सा और पढ़ लो, ठीक है। तो देखो हम शब्दालंकार को कैसे पहचान लेंगे, देखो तो एक तो Trick हमारे पास ये देखो सा और श्लेष, ठीक है, यमक हमें मिल गया, अनुप्रास हमें सा ये मिल गया, बीप्सा हमें ये मिल गया, ठीक है, अनुप्रास अलंकार। और अर्थालंकार में देखो कौन कौन से बाकी बचे अलंकार, देखो कौन कौन से अलंकार होते हैं। एक तो देखो रूपक, रूपक हो गया, ठीक है, उपमा, उपमा हो गया, और कौन सा बचा है जल्दी से बताओ। रूपक अलंकार, उपमा अलंकार, अनुप्रेक्षा, उत्प्रेक्षा, सॉरी उत्प्रेक्षा, ठीक है, और बताओ, और बताओ। तो ये तीन चार हमें पढ़ने हैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ये इंपॉर्टेंट है चार, और बाकी इधर हमारे पास ये इंपॉर्टेंट है चार। एक कौन सा होता है, वक्रोक्ति होता है, कौन सा होता है, अनुप्रास हो गया हमारे पास, रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा, ठीक है। तो ये हमें पढ़ने हैं, ठीक है। इसमें से एक और पढ़ लो, क्या, अतिशयोक्ति और पढ़ लो, अतिशयोक्ति अलंकार, ठीक है। अब एक चीज बताओ, हमें यही अलंकार पढ़ना है, चार इधर पढ़ना है, चार उधर पढ़ना है, यही हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इनकी एक जबरदस्त Trick है, वो हम आपको बताने वाले हैं, तो मजा आएगा। और सच बताना मजा आया Trick के बाद कमेंट में जरूर बताना कि वाकई में Trick अच्छी लगी और मजा आया कि नहीं, ठीक है। तो जब भी आपको ये चारों आपको दिख जाए, ठीक है, चारों अलंकार दिख जाए तो यही चारों पूछे, इससे आगे नहीं पूछेगा, ठीक है। तो देखो चारों अलंकार ये जब दिख जाए तो इनकी Trick है श्लेष अलंकार। श्लेष का मतलब होता है चिपका हुआ, तो श्लेष का मतलब चिपका हुआ, किसी में श्लेष लगा दो मतलब कोई चीज लगा दो तो मतलब चिपका हुआ, ठीक है। तो इसके का मतलब होता है चिपका हुआ, चिपका हुआ, कोई शब्द होगा जो इसके साथ चिपका हुआ उसका अर्थ अलग होगा, ठीक है। यमक, कोई शब्द, शब्द दो या दो से अधिक बार, दो से अधिक, अधिक बार आए, ठीक। और अनुप्रास का क्या अलंकार होगा, अनुप्रास अलंकार का क्या अर्थ होगा, अनुप्रास एक वर्ड, ठीक है, वर्ड मतलब कोई व्यंजन या फिर कोई सब वर्ड हो, ठीक है, वर्ड कोई व्यंजन भी हो सकता है। और देखो वर्ड, वर्ड, वर्डों, चलो ठीक, वर्डों की आवृत्ति बार बार हो, बार बार हो, ठीक है, एक दो या दो से अधिक बार हो, ठीक। चलो वीप्सा, वीप्सा में आदर, वीप्सा में क्या होता है, कोई शब्द आदर के साथ दिया होगा, इसमें आदर, आदर के साथ कोई शब्द दिया होगा, उसको हम क्या कह सकते हैं, वीप्सा अलंकार, ठीक है। अब देखो यमक, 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 यमक में क्या है, कोई शब्द दो बार आए, दो बार आए, अर्थ अलग अलग हो। यमक, यमराज, यमराज, हम और, और यमराज, मतलब दो बार। श्लेष चिपका हुआ। चलो ये हमारे हो गए। अनुप्रास दो से अधिक बार बढ़, दो से अधिक बार क्या हो, बढ़ कोई अक्षर, जैसे माँ हो गया, पा हो गया, बा हो गया, टा हो गया, ये दो से अधिक बार आ जाए, ठीक है, दो या दो से अधिक बार आ जाए, ठीक। रूपक, रूपक अलंकार, जब भी आपको ये दिख जाए ये वाला चिन्ह, समझो वो रूपक अलंकार, योजक चिन्ह दिख जाए। उपमा, जिसमें आप पे कहीं पे भी सा दिख जाए, उपमा, उपमा, ठीक है, माँ, माँ के बाद हमारे पास सास, सा दिख जाए, ठीक है, माँ, माँ के बाद सास। उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक्षा, मानो जानो सानो कुछ भी दिख जाए, मानो जानो, ठीक है, ये चीजें दिख जाए। अतिशयोक्ति, चीजें बढ़ा चढ़ा के बोली गई, बढ़ा चढ़ा के, बढ़ा चढ़ा के बोली गई, ठीक है, बस हमारा अलंकार खत्म। तो श्लेष मतलब किसी में श्लेष लगा दो, चिपका चिपका हुआ है। यमक मतलब कोई शब्द दो या दो से अधिक बार आए, जैसे कनक कनक ते सौ गुने मादुकता निकाय, शब्द दो शब्द हैं, देखो एक कोई शब्द दो या दो से अधिक बार आए, ठीक है, शब्द, शब्द की बात हो रही है, यहाँ पे बड़ों की बा, बात हो रही है। तो यमक, यमराज, यमराज मैं और दोनों, हम और यमराज दोनों मिलके कोई काम करेंगे, ठीक है, तो मेरी मौत होगी तो यमराज ही ले जाएंगे, ठीक। चलो तो यमराज दो शब्द मतलब, ठीक। और अनुप्रास मतलब बड़ों के शब्द बार बार हो, अनुप्रास, अनुप्रास अधिक बार, अनुप्रास, अनुप्रास, ठीक है, बार बार। वीप्सा मतलब आदर के साथ कोई शब्द हो। रूपक मतलब योजक चिन्ह लगा हो। उपमा मतलब सास से दिख जाए आपको, आप पहचान जाएंगे। उत्प्रेक्षा मानो जानो सानो, ठीक है, कोई भी शब्द लो। अतिशयोक्ति अलंकार बड़ा चढ़ाकर कोई बात की गई हो, ठीक। अब इसके हम उदाहरण की बात करते हैं, पहले ये ऐसे ही लिखे रहेंगे और फिर उदाहरण साथ में आपको लिखा लगे होंगे तो आपको बताना है कौन सा अलंकार है, ठीक है। ये चीज हमने आपको बता दी, अब आपको बताना है कौन सा अलंकार है, ठीक है। यमक दो बार जो शब्द मिल जाए, अनुप्रास बार बार, श्लेष चिपका हुआ, उपमा सा, उपमा माँ के बाद सास, रूपक मतलब योजक चिन्ह मिल जाए, उत्प्रेक्षा मानो जानो, अतिशयोक्ति बढ़ा चढ़ाकर, बस। चलो तो आज का पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ इसका आंसर। चलो, काव्य की शोभा बढ़ाने धर्मों के अलंकार को कहते हैं। इस भक्ति में प्रयुक्त धर्म शब्द का अर्थ है, बताओ। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म को अलंकार कहते हैं, तो बताओ काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। इसमें धर्म का अर्थ क्या है? धर्म का ये अर्थ मत समझना कि हाँ एक मजहब, हम लोग ज्यादातर दिमाग तो धर्मों, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को शोभा बढ़ाने वालों को क्या कहते हैं? तो कोई किसी चीज का गुण होगा ना, धर्मों मतलब किसी चीज का गुण की कोई सेवा है, उसको बताएगा कि हाँ वो आदमी इंसान अच्छा है कि नहीं। श्रृंगार ये हमारे हो गए, क्या ना रस की तरफ भी जाते हैं, लेकिन हम काव्य की शोभा बढ़ाने वाले को हम क्या कहते हैं? अलंकार। ठीक है, चलो चलो इसमें क्या है, तो क्या धर्म का अर्थ क्या है हमारे पास? धर्म का अर्थ है गुण, कोई गुण की मतलब शोभा बढ़ा दे। चलो चलो अब देखो क्वेश्चन नंबर दो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, जल्दी से बताओ। कूलन में, केली में, खाचर में, कुंजन में, क्यूरिन में, कलित में, कलीन किलंकित, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? क्वेश्चन नंबर दो बताओ, क्या पूछा है? कूलन में, केली में, खाजर में, कुंजन में, क्यारिन में, जल्दी से बताओ बताओ। तो इसमें देखो क्या लिखा है, हमने आपको क्या बताया, दो वर्णों से अधिक, वर्णों के अधिक आवृत्ति बार बार हो। तो देखो इसमें कूलन मतलब कूलन में, केली में, कंचारन में, कुंजन में, तो का शब्द की बार बार आवृत्ति हो रही है, किसकी? का शब्द की, का बार बार आ रहा है, कूलन में, कोरिन में, ठीक है, आ रहा है ना कि कूलन में, केली में, का में, कंजन में, तो का शब्द की बार बार आवृत्ति हो तो मतलब क्या? अनुप्रास। अनुप्रास मतलब बार बार, अनुप्रास अधिक बार, अनुप्रास अधिक बार, ठीक है। तो का शब्द की बार बार आवृत्ति हो रही थी, तो हमारे पास ये कौन सा पहुंच गया? अनुप्रास अलंकार। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो का ए, दो का ए। चलो फिर देखो क्वेश्चन नंबर तीन लिखा है, रीझी रीझी रईस रईस हंसी हंसी उठे, शीशे भरी आंसू भरी कहे तो दही दही। बताओ इसमें से बताओ, रीझी रीझी रईस रईस हंसी हंसी उठे, बताओ इसमें कौन सा अलंकार है? तो देखो इसमें भी दिख रहा है ना, रीझी रीझी रईस रईस, तो रा शब्द बहुत बार आया ना, चार, दो या दो से अधिक बार आए, तो दो से अधिक बार रा शब्द आ रहा है, तो रा, तो ये हमारा किसमें चलेगा? ये भी अनुप्रास, अनुप्रास। तो ऑप्शन नंबर कौन सा? तीन का, तीन का भी ये। चलो चलो अब क्वेश्चन नंबर चार देखो, वही मनुष्य की जो मनुष्य के लिए मरे, व्यक्ति में कौन सा अलंकार है? वही मनुष्य जो मनुष्य के, मनुष्य की, वही मनुष्य जो कि मनुष्य के लिए मरे, बताओ, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। तो हमने क्या बताया, दो शब्द यमक, यमक का मतलब यमक अलंकार क्या होता है? शब्द दो या दो से अधिक बार आए, तो देखो पूरा शब्द है, शब्द क्या इसमें है? मनुष्य, दो बार मनुष्य है, देखो एक बार मनुष्य ये लिखा है, मनुष्य वही जो मनुष्य के लिए, वही मनुष्य है जो कि मनुष्य के लिए मरे, तो दो बार मनुष्य मनुष्य आया, तो दो बार आया तो मतलब यमराज ने उठा लिया इन दोनों को, ठीक है। किसने उठा लिया? यमराज ने, यमराज ने। तो दो बार आ कैसे गया यमराज? जो एक नाम के दो होते हैं तो उनको उठा लेते हैं, होता है ना, यमराज किनको उठा लेते हैं बताओ? यमराज उन्हीं को उठाते हैं। अब ये बताओ तुम्हारा भी नाम कुछ है और उसका भी नाम कुछ है, तो यमराज को समझ में नहीं आएगा। वहां से तो भेजा गया कि उसको उठा के, भाई किसी का नाम नहीं लूंगा, उसको उठाने के लिए बोला था, वो उठा उसको लाया, उसे लगा उसका भी नाम वही है, तो जिसके दो नाम हो तो उसको यमराज उठा ले जाएगा, मतलब एक ही नाम के दो इंसान हो तो यमराज उठा ले जाएंगे, ठीक है। तो क्या है, मनुष्य मनुष्य आया तो यमराज ने उठा लिया, तो यमक अलंकार। चलो क्वेश्चन नंबर पांच देखो, इन पंक्ति में कौन सा अलंकार है? चारू चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, तो चारू चंद्र की चंचल किरणें, तो चा शब्द देखो बड़ों की आवृत्ति बार बार हो, दो या दो से अधिक बार, तो चारू चंद्र मतलब चा हमें दिख, कितनी बार दिखा? देखो क्वेश्चन नंबर पांच, पांच का चा हमें एक बार चारू चंद्र की चंचल किरणें तीन बार मिला, दो से अधिक बार मिला, तो पांच का क्या हो जाएगा? पांच का ऑप्शन नंबर सी अनुप्रास अलंकार। समझ रहे हो? चलो अभी तो हम यही चल रहे हैं, अनुप्रास है यमक ही पढ़ रहे हैं, अभी श्लेष बाकी, वीप्सा बाकी, उपमा, प्रेक्षा, यथोक्ति इसमें भी आएंगे, ठीक है। हाँ तो थोड़ा सा हम मिटा लेते हैं ताकि हमें समझ में आए वहाँ चीज़ें हमें कौन कौन सी कर रहे हैं, ये हम लिखा रहने थे ताकि आप लोगों को चीज़ें समझ में आए। चलो पांच चले, क्वेश्चन नंबर छह पे चलो जल्दी से। छह लिखा है, माला फेरत जुग माला फेरत जुग भया, फिरना मन को फेर, कर कर मन का डारी दे, मन का मन का फेर। ठीक, बताओ इसमें से कौन सा अलंकार है? तो इसमें क्या दिखा देखो क्वेश्चन देखो, माला फेरत जुग भया, फिरा ना मन का फेर, कर का मन का डारी दे, मन का मन का फेर। देखो देखो शब्द मिला, शब्द ना कि वो अनुप्रास भी इसमें दिया गया है, लेकिन देखो जब शब्द मिल रहा है, देखो माला फेरत जुग गया, फिरना मन का फेर, कर का मन का डेर में मन का मन का फेर, ठीक है, मन का मन का फेर। तो इसमें देखो मन का अलग अर्थ है, एक मन का अलग अर्थ है और दूसरे मन का अलग अर्थ है। तो जिसमें दो शब्द मिल जाएं दो बार या उससे अधिक बार, तो वो कौन सा होगा? तो यमराज उठा लेंगे उसको, तो कौन सा होगा हमारे पास? यमक अलंकार। ठीक है, अब आप दिमाग लगा रहे हैं सर इसमें माँ बहुत बार मिला है, मन का, मन का और मन का, ठीक है, लेकिन इसमें मन का दो जो शब्द है ना, उस शब्द का अर्थ ही अलग अलग है, मन का और मन का। ठीक है, समझ में आया? चलो क्वेश्चन नंबर सात चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखो, सात दिए गए शब्दों में अलंकार का भेद का चयन दीजिए। ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहरवारी, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहाती। ठीक है, तो सात का देखो, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहनवारी, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर राहती। ठीक है, तो मंदिर, वो मंदिर के अंदर, तो मंदिर के अंदर, मंदिर के अंदर दो बार आया, तो दो बार आया तो समझ लो राम वो क्या नाम, किसने उठा लिया, किसने उठा लिया बताओ? दो बार मंदिर के अंदर दो बार आया, मंदिर के अंदर और मंदिर के अंदर दो बार आया, दो बार क्यों आया? तो भाई साहब यमराज ने उठा लिया इन दोनों को फिर से। ठीक है, किसने? तो यमराज ने, यमक। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए।
चलो ये हो गया। अब चलो क्वेश्चन नंबर आठ हो, आठ पे चलो। जेते तुम ते, जेते तुम तारे तेते नब्बे ना तारे, ये तारे में कौन सी पंक्ति बताओ? जेते तुम तारे, तो देखो जेते तुम तारे तेते नब्बे ना तारे, ठीक है, तो तारे तारे दो बार आ गया इसमें भी, तो तारे तारे दो बार, जिसमें तारे तारे दो बार तो कौन सा हो गया? तारे तारे, तो दो बार कौन सा हो गया? यमराज ने फिर उठा लिया, यमक अलंकार, ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास यमक अलंकार। अब चलो क्वेश्चन नंबर नौ देखो क्या कह रहा है, नौ नौ नंबर देखो क्या कह रहा है, काली घटा का घमंड घटा, लो काली घटा का घमंड घटा, तो काली घटा का घमंड घटा, तो घटा घटा, काली घटा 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 दो बार आया घटा घटा, घटा और घटा, एक काली घटा मतलब बादल वैसे हैं कैसे काले बादल, दूसरा उनका घमंड घट गया, तो दोनों अलग अलग हैं, तो यमराज ने फिर उठा लिया, लेकिन नाम एक ही है, ठीक है, इंसान अलग अलग है, नाम एक ही है, तो यमराज ने उनको उठा लिया, मतलब यमक अलंकार, ठीक है। चलो तो ये हो गया। अब हमारे कौन से चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं। चलो इसमें देखो ग्यारह नंबर, सारंग लय सारंग चली कई सारंग की ओट, सारंग झीनो पाइए सारंग कई गई चोट, ठीक है, तो सारंग देखो इसमें देखो सारंग मिल रहा है, क्या मिल रहा है? सारंग ले सारंग चली, तो एक शब्द दो या दो से अधिक बार आया शब्द, तो कौन सा शब्द आया? सारंग, तो सारंग इनको भी उठा लिया, सारंग सारंग आया, इनको भी उठा लिया, किसने? यमराज ने, यमक, ठीक है। चलो ये हो गए। अब चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं किसकी तरफ, चलो रावण सिर सरोज बंचारी रघुवर मिली मुख मुखधारी सिली मुख में अलंकार। तो देखो देखो बारह नंबर क्वेश्चन देखो, बारह नंबर में देखो मैंने आपको एक चीज और बताई, श्लेष अलंकार देखो चिपका हुआ, तो चिपका हुआ कोई भी देखो चिपका हुआ आपको देखो एक तो रूपक अलंकार या रूपक अलंकार और श्लेष अलंकार में ये चिन्ह होगा, ठीक है। तो आपको डाउट में जाना है, अगर जब भी आपको रूपक दिया तो रूपक में ये वाला चिन्ह में लगाएंगे, लेकिन जब रूपक नहीं दिया होगा तो श्लेष में लगाएंगे, किसमें? श्लेष में, ठीक है। श्लेष में एक दूसरे से शब्द चिपका होगा, चिपका होगा, ये गोंद की तरह ये चिन्ह लगा दिया गया इसीलिए, ठीक है। तो देखो तेरह नंबर में आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, बारह नंबर में रावण सिर सरोज बंचारी चाली रघुवर श्री मुखधारी सिली मुख में अलंकार है, तो सिली और मुख, ठीक है, सिली मुख, तो सिली के सिली मुख मतलब एक दूसरे से चिपके हुए हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बारह का ऑप्शन नंबर ए श्लेष, ठीक है। चलो बारह हो गया, बारह हो गया ना। अब चलो तेरह नंबर, तेरह नंबर अब नंबर आ गया उधर देखो, तेरह नंबर देखो, सागर सा गंभीर हृदय गिरी सा ऊंचा सो जिसका मन में उपयुक्त अलंकार सा, तो देखो सागर सा, तो तेरह नंबर का देखो सागर सा दिखा, तेरह नंबर, तेरह नंबर तो सा दिखा तो मतलब सा कहाँ जाएगा? उपमा अलंकार, तो ऑप्शन नंबर कौन सा है तेरह नंबर, ऑप्शन सी, तेरह का सी सा आ गया। चलो जेते तुम वो चौदह नंबर, खिली हुई हवा आई फिर की सी आई चली गई पंक्ति में सी, फिर सी आई तो चौदह का फिर सी आई, तो कौन सी हो गया ऑप्शन नंबर उपमा, ठीक है, चौदह का सात सी से जो भी दिख जाए आपको। चलो अब चलो सोलह नंबर, सोलह नंबर, अंबर पनघट में डूब रही तारा घट ऊषा नगरी में कौन सा अलंकार है? जल्दी बताओ अलंकार। तो तो अंबर पनघट में डूब रही, तो देखो उसमें हमने क्या बताया, श्लेष दिया नहीं गया है और आपको योजक चिन्ह दिख दिख रहा है। देखो सोलह नंबर, तो कौन सा लगाओगे? तो योजक चिन्ह दिख रहा है तो कौन सा लगाओगे? तो कौन सा लगाओगे? सोलह का। तो जल्दी बताओ सोलह का कौन सा लगाओगे? सी, रूपक अलंकार, क्योंकि योजक चिन्ह दिख रहा है आपको। ठीक, चलो सत्रह नंबर चलो, चरण कमल बंदो हर जाई, चरण के बाद और बीच में डैश लगा है, ठीक है, तो कहाँ कहाँ चलोगे? श्लेष में चलोगे कि रूपक में? तो हमने क्या बोला आपको, तो जब रूपक और श्लेष दोनों हो तो कहाँ पहुंचाएंगे हम? रूपक को। ठीक है, अगर नहीं दिया होगा तो हम श्लेष में पहुंचा देते, लेकिन रूपक दिया है तो कहाँ पहुंचाएंगे हम? श्लेष में, वो उसमें रूपक में। ठीक है, तो सत्रह का हमारा कौन सा हो जाएगा? सत्रह का ऑप्शन नंबर बी, सत्रह का बी। ठीक है, दोनों दिए होंगे तो हम रूपक को हमेशा देखेंगे, रूपक में योजक चिन्ह जरूर, रूपक योजक, रूपक योजक ध्यान रखना। ठीक है, चलो अठारह नंबर चलो, अठारह नंबर, चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? वही पूछ लिया बार बार। ठीक है, इसमें डैश नहीं लगाया, कुछ भी कर दिए। ठीक है, तो डैश बीच में लगा होना चाहिए। चलो अब उन्नीस नंबर चलो, उदित उदित गिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग, विकत संत सरोज सर हरिस लोचर भ्रंग, उपयुक्त में थे अलंकार बताओ। तो देखो देखो कहाँ पे मिल रहा है आपको डैश, हरित लोचन भंग, उन्नीस का लोचन भंग, उन्नीस क्या लिखा है यहाँ पर तक दिखाई दे रहा है? नहीं दिख रहा है। क्या लिखा है? लोचक भंग, कहाँ पे लिखा है? लोचन भंग, लोचन भंग, तो बीच में ये डैश लगा है ना, बस पहुंचा लो, कहाँ जाएगा? रूपक में। चलो उन्नीस हो गया, बीस नंबर चलते हैं। सब कुछ समझ में आ रहा है ना, मजा आ रहा है कि नहीं? उपमेय तथा उपमान का अभेद आरोप होने पर होता है, तो कौन सा उपमेय तथा उपमेय में, उपमेय तथा उपमान में भेद रहित आरोप हो तो कौन सा लगाते हैं? रूपक। उपमेय और उपमा में आरोप, तो एक दूसरे को ये आरोप का चिन्ह डैश करता है, ये ये आरोप लगाता है एक दूसरे, वो कह रहा है नहीं तू है, नहीं तू है, नहीं तू है, नहीं तू है, क्या लगाता है? आरोप लगाता है। ठीक है, इसका मतलब ये आरोप लगाता है, ये ये जो चिन्ह है ना, ये ये कह रहा है नहीं तू खराब है, वो कह रहा है नहीं तू खराब है, एक दूसरे पे आरोप लगाते हैं। ठीक है, तो जब भी ये चिन्ह मिलेगा तो समझ लो आरोप लगाते हैं, तो कहाँ जाएगा? रूपक अलंकार में। ठीक, चलो बीस हो गया, बीस हो गया। चलो इक्कीस नंबर, तरन तरुजा तट तमाल तरवर बहु छाए, झुके झुके कुल सो जल परगन हित मानव सुहाए, मानव दिख गया, देख लो मानव, मानव दिख गया, कहाँ लगाओगे? मानव उत्प्रेक्षा, मानव जानव सानव डानव कोई भी चीज हो, कहाँ पहुंचाओगे? उत्प्रेक्षा में, तो पहुंचा दो उत्प्रेक्षा में। अब बात सुनना सिर्फ।
इक्कीस का जल्दी से बताओ, इक्कीस का मानो जहां दिख गया तो कहां लगाओगे? इक्कीस का, इक्कीस का, ठीक है। तो इक्कीस का जहां पे मानो जानो दिख जाए तो कहां जाएगा? अतिशयोक्ति अलंकार, वो अतिशयोक्ति सॉरी, कहां जाएगा? उत्प्रेक्षा अलंकार। प्रेक्षा की है इससे, मान लो यार, उत्प्रेक्षा मतलब उससे प्रेक्षा कर रहा है, प्रार्थना कर रहा है यार, मान लो यार, जान लो यार, ठान लो यार, कुछ तो कर लो यार, मान जाहू, मानो जानो सानो, कुछ भी दिखा तो उत्प्रेक्षा अलंकार, ठीक है, ठीक है। तो आपने 20 में से कितने क्वेश्चन ठीक करे हैं जल्दी से बताओ। अलंकार समझ में आया? सच बताना कमेंट में जरूर, ये चीज जरूर बताना कि सर आज की क्लास बहुत गजब की थी। सच बताना अलंकार आपको कैसे लगे। आप अलंकार पहचान लोगे ना, अब practice set में जब भी अलंकार आपसे पूछा जाए तुरंत उसका आंसर आपको देना है कमेंट में कि हाँ सर मैंने आपसे पढ़ा था, मजा आया, समझ में आया। आप समझ जाओगे ना कौन सा अलंकार होगा, रूपक, उपमा और उत्प्रेक्षा, ठीक है। अतिशयोक्ति में बड़ा बड़ा चढ़ाकर, मतलब वो वाला नहीं, क्या ना वो राम जी, मतलब वो अरे वो क्या बोलते हैं यार, बजरंगबली नहीं बूटी उठा के ले आए, मतलब लंका में लगी आग, वो अपने ऐसे ऐसे कुछ बड़ा चढ़ा के बात पूछी जाए, ठीक है। मतलब लड़ाई हुई वहां पे और वो पहुंच गए, मतलब अरे कुछ क्या बोले यार, कोई अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण जैसे कोई चीज बड़ा चढ़ा के बोली जाए, ठीक है। खान चले चना, होने मिल गई मिठाई, घर में नहीं चना, और क्या नाम वो कह रहे हैं हमारे घर में है मिठाई, कुछ भी मतलब बढ़ा चढ़ा के बात बोली जाए, कुछ भी हो, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा अतिशयोक्ति अलंकार होता है, ठीक है। तो आज की क्लास आप लोगों को कैसे लगी, बाकी में चीजें समझ में आई, Trick कैसी लगी, Trick के चीजें से समझ यमराज उठा लेंगे, अगर दो एक ही नाम के दो या दो से अधिक लोग होंगे तो यमराज सबको उठा लेंगे, ठीक है। कैसी लगी ये वाली Trick? उत्प्रेक्षा, मान जाओ यार, प्रेक्षा कर रहा है, जान जाओ यार, मानो जानो, ठीक है। उपमा, माँ माँ सास से कह दिए तो उपमा माँ सा सा सी से, ठीक है। जब भी देगा तो किसमें लगाएंगे? उपमा में। रूपक, रूपक मतलब रूप बदल रहा है, वो कह रहा है नहीं तू गलत है, नहीं तू गलत है, तो बीच वाले में ये डैश लगा देते, स्लैश एक दूसरे के ऊपर चपक रहा है, अगर रूपक नहीं है तो स्लैश चपक जाएगा, ठीक। हाँ, और यमक, यमक तो आप समझ, अनुप्रास, अनुप्रास प्रास मतलब अनु, अनु मतलब अधिक बार, एक बड़ अधिक बार आ जाए, कोई भी व्यंजन, व्यंजन एक से अधिक बार आ जाए समझो अनुप्रास में जाएगा। जैसे क्या बताया, तर तनुजा तट तमाल तरवर वौछाए, ता बार बार आ रहा है ना, तो सब समझ जाओ, ठीक है। तो क्लास कैसी लगी ये चीज बताओ आप, मजा आया कि नहीं, सच बताना। तो क्लास अच्छी लगी कमेंट पे जरूर बताना, क्योंकि बहुत मेहनत से बनाई हुई और Trick आप लोगों के लिए क्लास में ही बताई गई। तो आप लोगों का इंतजार कर रहे थे ना सर अलंकार की क्लास आई, आ गई ना क्लास, तो बने रहिए हमारे साथ। आप सभी को जय हिंद जय भारत। मजा आया तो कमेंट में जरूर लिखना सर आज की क्लास बहुत बेस्ट थी। कमेंट में क्या लिखना है, आज की क्लास बहुत बेस्ट थी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और भी क्लास इससे बेस्ट बेस्ट आएंगे, तुम टेंशन मत लेना, क्लासें बहुत ज़बरदस्त होंगी, अभी अभी तो स्टार्टिंग हुई है, ठीक है। तो चलता हूँ, जय हिंद जय भारत।